नमस्कार, VKB NEWS की खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। महामारी कोरोना की रोकथाम के लिए लागू किए गए कड़े लॉकडाउन के दौरान पिंपरी चिंचवड़ के पशु चिकित्सा विभाग में कुत्तों की नसबंदी में बड़ा घोटाला सामने आया है। उधर पीएम नरेंद्र मोदी की ओर से राष्ट्र के नाम संबोधन में पिछले साल लाए गए तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने का फैसला लिए जाने की घोषणा के बाद महाराष्ट्र में विरोधी दल हमलावर है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने केंद्र सरकार को भविष्य में इस प्रकार की शर्मिंदगी से बचने के लिए अन्य दलों को भी विश्वास में लेने की सलाह दी है, तो अन्य विरोधी दलों ने इसे ऐतिहासिक करार देते हुए किसानों की जीत कहा है। इसी बीच अधिकारियों के फर्जी हस्ताक्षर से काम पूरा होने की रिपोर्ट बनाकर पुणे मनपा के साथ निन्यानवे लाख रुपए की धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। इसके अलावा मुंबई बीजेपी के प्रवक्ता और विधायक राम कदम ने शरद पवार पर निशाना साधा है। कदम ने कहा कि शरद पवार जानबूझकर भ्रामक बातें कर रहे हैं। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
महामारी कोरोना की रोकथाम के लिए लागू किए गए कड़े लॉकडाउन के दौरान पिंपरी चिंचवड़ के पशु चिकित्सक विभाग की ओर से 7,125 कुत्तों की नसबंदी की गई। इस ठेके की शर्तों में नसबंदी किए गए कुत्तों की फोटो निकालनी जरूरी थी। हालांकि ऐसा हुआ नहीं, जबकि इस पूरे काम में इकहत्तर लाख रुपए का खर्च किया गया। यह सनसनीखेज खुलासा करते हुए भूतपूर्व महापौर एवं राष्ट्रवादी कांग्रेस के वरिष्ठ नगर सेवक योगेश बहल ने इस पूरे घोटाले में सत्तादल भाजपा के महासचिव के शामिल रहने का आरोप लगाया। इस खुलासे और आरोप के बाद मनपा की सर्वसाधारण सभा में खासा हंगामा भी हुआ। महापौर उषा ढोरे की अध्यक्षता में हुई सर्वसाधारण सभा में आवारा पशुओं के एनिमल शेल्टर शुरू करने के प्रस्ताव पर वरिष्ठ नगर सेवक योगेश बहल ने उपरोक्त खुलासा करते हुए कहा कि सत्तारूढ़ भाजपा कोरोना काल में भी भ्रष्टाचार करने से बाज नहीं आई। कुत्तों की नसबंदी में भी कमीशन की मलाई खाई। कोरोना काल में जब जनजीवन ठप था तो मनपा ने कहा था कि 7,125 कुत्तों की नसबंदी की गई है। नसबंदी का काम चार संस्थाओं को दिया गया। इसमें Jeev Raksha animal welfare trust, the society for preventive cruelty to animal और एनिमल वेलफेयर शामिल रही। लाखों रुपए इन संस्थाओं के माध्यम से खर्च होना बताया गया। पीएम नरेंद्र मोदी की ओर से राष्ट्र के नाम संबोधन में पिछले साल लाए गए तीन कृषि कानूनों को वापस लेने का फैसला लिए जाने की घोषणा की गई। इसके बाद इसे किसानों की जीत के तौर पर पेश किया जा रहा है। वहीं विपक्षी दल इस मामले को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व केंद्र सरकार को घेर रहे हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री व शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ने इसे केंद्र सरकार के लिए शर्मिंदगी करार दिया। उन्होंने केंद्र सरकार को भविष्य में इस प्रकार की शर्मिंदगी से बचने के लिए अन्य दलों को भी विश्वास में लेने की सलाह दी। मुख्यमंत्री ने कहा कि कृषि कानूनों के खिलाफ पूरे देश में नाराजगी है, आंदोलन हो रहा है और प्रदर्शनकारी किसान अब भी दिल्ली की सीमाओं पर हैं।
इस आंदोलन में अन्नदाता कई किसानों ने जान गंवा दी। यहां तक राज्य की महाविकास आघाड़ी सरकार ने कृषि कानूनों पर आपत्ति जताई। उन्होंने कहा कि इन कानूनों को उनके प्रावधानों और संभावित समस्याओं पर महाराष्ट्र विधानसभा के सत्रों के दौरान विस्तार से चर्चा हुई। मैं आने वाले समय में इन कानूनों को वास्तविक रूप से वापस लेने के केंद्र सरकार के फैसले का स्वागत करता हूं। आगामी दिनों के लिए यह फैसला एक नजीर के रूप में पेश किया जाएगा। महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि मोदी सरकार ने तीनों कृषि कानून उत्तर प्रदेश, पंजाब और अन्य राज्यों के आगामी चुनाव के मद्देनजर लिया है। उन्हें इस बात का डर है कि चुनाव में उनका सुपड़ा साफ हो जाएगा। मोदी सरकार झूठे वादे करके सत्ता में आई थी और आज तक झूठ बोल रही है। मोदी सरकार को देश की जनता और किसानों को यह यकीन दिलाना होगा कि अब वो इस तरह के काले कानून दोबारा नहीं लाएंगे। वहीं महाराष्ट्र के किसान नेता और आंदोलन में सहभागी रहे अजीत नेवले ने कहा कि आज हमारे संघर्ष का फल मिला है, लेकिन यह लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। जब तक संसद में यह कानून खारिज नहीं होते तब तक आंदोलन जारी रहेगा। इसके अलावा शिवसेना की प्रवक्ता मनीषा कायंदे ने कहा कि कृषि कानूनों का वापस होना किसानों की बड़ी जीत है। देश की आजादी के बाद किसानों की यह सबसे बड़ी जीत है। आज किसानों ने मोदी सरकार को एक सबक सिखाया है। वो वंचित बहुजन आघाड़ी के मुखिया प्रकाश आंबेडकर ने कहा कि जो बात पीएम मोदी ने अपने संबोधन में कृषि कानूनों के संबंध में कही, वो जब तक संसद में न रखी जाए तब तक कोई इस बयान का कोई मतलब नहीं। अधिकारियों के फर्जी हस्ताक्षर से काम पूरा होने की रिपोर्ट बनाकर पुणे मनपा के साथ निन्यानवे लाख रुपए की धोखाधड़ी करने की कोशिश किए जाने का चौंकाने वाला मामला सामने आया। इस बारे में शिवाजीनगर पुलिस ने मामला दर्ज किया। मनपा की ओर से प्रहलाद पवार ने शिकायत दर्ज करवाई। इसके अनुसार योगेश चंद्रशेखर मोरे के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। 10 फरवरी से 21 अक्टूबर के बीच यह घटना घटी। पुणे मनपा की आम सभा में विपक्ष ने इस मुद्दे पर सत्तारूढ़ भाजपा और प्रशासन को आड़े हाथों लिया था। इसके बाद मनपा प्रशासन की ओर से शिवाजीनगर थाने में शिकायत दर्ज करवाई गई। इस मामले में पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार बाणेर, नवीपेठ और कोथरूड में मनपा शमशान भूमि में विद्युत विषयक कामों को पूरा करने का बताकर निन्यानवे लाख आठ हजार रुपए का फर्जी बिल तैयार किया गया। इसके बाद मनपा के सर्वसाधारण फॉर्म बिल बनाकर उस पर मनपा के संबंधित अधिकारियों के फर्जी हस्ताक्षर कर मुहर लगाकर परस्पर कार्यालयीन इन्वर्ट कर स्वास्थ्य विभाग को ये बिल भेजे गए। यह बिल मंजूर कर मनपा के साथ आर्थिक धोखाधड़ी करने की कोशिश की गई। सर्वसाधारण सभा में यह मामला सामने आने के बाद मनपा की ओर से पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई गई। पुलिस ने योगेश मोरे के खिलाफ मामला दर्ज कर छानबीन शुरू कर दी है। राकांपा अध्यक्ष शरद पवार ने Nagpur में कार्यक्रम में ये बयान दिया था कि प्रधानमंत्री मोदी ने आदिवासियों को वनवासी शब्द से संबोधित किया, जो गलत है और हम इसकी निंदा करते हैं। इसे लेकर मुंबई बीजेपी के प्रवक्ता और विधायक राम कदम ने शरद पवार पर निशाना साधा। कदम ने कहा कि शरद पवार को शायद गलत जानकारी दी गई या फिर जानबूझकर भ्रामक बात कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनजातीय सम्मेलन में कहीं भी वनवासी शब्द का इस्तेमाल नहीं किया है। ऐसे में शरद पवार द्वारा लगाए गए आरोप निराधार हैं। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आदिवासियों के कल्याण की अनदेखी करने का आरोप लगाते हुए कांग्रेस पर निशाना साधा था। उन्होंने कहा था कि आदिवासी क्षेत्रों के विकास को सुनिश्चित करने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं, जो पिछले शासन के दौरान पिछड़े रहे थे। पूर्व की सरकारों ने आदिवासियों को उनका हक नहीं दिया और बुनियादी सुविधाओं से वंचित किया गया। आदिवासी समाज को उचित महत्व प्राथमिकता न देकर पहले की सरकार ने जो अपराध किया, उसे हर मंच से बोला जाना जरूरी है। चुनाव के नाम पर, अभावों के नाम पर वोट मांगे गए, सत्ता पाई गई, लेकिन समुदाय के लिए जितना और जब करना चाहिए था वह कम पड़ गया और जनजाति समाज को असहाय छोड़ दिया गया। कदम ने कहा कि पीएम के इन आरोपों से बचने के लिए बतंगड़ का सहारा लिया जा रहा है।
नक्सलियों ने 24 घंटे के भारत बंद का आह्वान किया है। इस दौरान नक्सलियों ने रेलवे ट्रैक को भारी क्षति पहुंचाई है। उन्होंने चक्रधरपुर रेल मंडल में रेलवे स्लीपर को बम से उड़ा दिया, जिससे इस मार्ग पर रेलवे आवागमन ठप हो गया है। उधर तीन कृषि कानूनों की वापसी की घोषणा के बाद कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश में किसान विजय दिवस मनाने की घोषणा की है। दिन भर विजय सभाओं के बाद शाम को कैंडल मार्च निकाला जाएगा। इसी बीच पंजाब के 32 किसान संगठनों की आज बैठक होने जा रही है। बैठक में आगे की रणनीति पर मंथन होगा। वहीं कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के खाता धारकों को 2021-22 में मिलने वाली ब्याज दरों पर आज फैसला हो सकता है। न्यूनतम पेंशन पर भी बात होगी। बात उपलब्धियों की करें तो बिहार के युवा वैज्ञानिक डॉक्टर उज्जवल वर्मा की वो उनकी टीम ने बैक्टीरिया की पहचान करने वाली नई टेक्नोलॉजी का इजाद किया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में ये महत्वपूर्ण उपलब्धि मानी जा रही है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
चक्रधरपुर रेल मंडल के लोटा पहाड़ स्टेशन के पास नक्सलियों ने रेलवे स्लीपर को बम से उड़ा दिया, जिसके कारण हावड़ा मुंबई मार्ग पर रेल परिचालन बाधित है। कई सवारी गाड़ियां चक्रधरपुर स्टेशन पर खड़ी है। वहीं लंबी दूरी की ट्रेनें भी जहां तहां फंसी है। अप और डाउन दोनों रेलवे ट्रैक क्षतिग्रस्त हो गया है। लोहे की रेल पटरी भी टेढ़ी हो गई है। ब्लास्ट इतना जोरदार था कि रेलवे पटरी के नीचे एक से डेढ़ फीट गड्ढा हो गया। रात से हावड़ा मुंबई रेलवे मार्ग पर ट्रेनों का परिचालन ठप हो गया। फिलहाल चक्रधरपुर, सोनुआ, राजखरसावा आदि स्टेशनों में कई मेल एक्सप्रेस ट्रेनों को रोक दिया गया है। रेलकर्मी दोनों रेलवे ट्रैक को दुरुस्त करने का काम कर रहे हैं। दरअसल नक्सलियों ने 24 घंटे के भारत बंद का आह्वान किया है।
भाकपा माओवादी के केंद्रीय कमेटी व पोलित ब्यूरो सदस्य तथा पूर्वी रीजनल ब्यूरो सचिव किसनदा उर्फ प्रशांत बोस और केंद्रीय कमेटी सदस्य शीला मरांडी समेत छह की गिरफ्तारी के खिलाफ पाँच दिवसीय प्रतिरोध दिवस और एक दिवसीय भारत बंद का आह्वान किया गया है। नक्सलियों का शनिवार को 24 घंटे भारत बंद है। इसी क्रम में रेलवे को निशाना बनाया गया है। चक्रधरपुर रेल मंडल में जिस स्थान पर रेलवे स्लीपर को उड़ाया गया है, वहाँ बैनर भी टांग दिया गया। घटनास्थल पर आरपीएफ के आला अधिकारी जवानों के साथ मामले की जांच करने पहुंचे हैं। तीन कृषि कानूनों की वापसी की घोषणा को किसानों के संघर्षों की जीत बताने वाली कांग्रेस ने शनिवार को उत्तर प्रदेश में किसान विजय दिवस मनाने की घोषणा की है। इस मौके पर कांग्रेस महासचिव और यूपी प्रभारी प्रियंका गांधी वाड्रा सरकार को घेरेंगी। वहीं जिला से लेकर ब्लॉक मुख्यालयों तक किसान विजय सभा का आयोजन होगा। किसान आयोजन में शहीद हुए कृषकों की आत्मा को शांति के लिए शाम को कैंडल मार्च निकाला जाएगा। कांग्रेस कार्यकर्ता अपने क्षेत्र के शहीद किसानों के घर जाकर उनके स्वजन से मिलेंगे। प्रियंका गांधी वाड्रा ने तीन कृषि कानूनों को वापस लेने की घोषणा करने को किसानों की जीत बताने के साथ प्रधानमंत्री के फैसले के समय और नीयत पर सवाल उठाए। कहा कि 600 से 700 किसानों की शहादत के बाद आज उन्हें लग रहा है कि चुनाव में भाजपा के लिए परिस्थितियां ठीक नहीं है। विधानसभा चुनाव का सर्वे उन्हें यही दिखा रहा है, इसलिए चुनाव से पहले कानून वापस लेने का ऐलान कर माफी मांग रहे हैं। उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने कहा कि केंद्र सरकार की ओर से तीन कठोर कृषि कानूनों को निरस्त करना हमारे किसानों की जीत है। यह किसानों के विरोध में प्रदर्शनों, उनके बलिदानों, कांग्रेस पार्टी और हमारे नेता राहुल गांधी के नेतृत्व में एकजुट विपक्ष के साल भर के अटूट संघर्षों का परिणाम है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीनों कानूनों को वापस लेने का ऐलान किया। पीएम मोदी ने राष्ट्र को संबोधित करते हुए एक साल से ज्यादा समय से कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसानों से आंदोलन खत्म करने की अपील की और अपने खेत व परिवार के बीच लौटने का आग्रह किया। साथ ही कहा कि अगले महीने संसद के शीतकालीन सत्र में तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। इस ऐलान के बाद पंजाब के 32 किसान संगठनों की आज बैठक होने जा रही है। बैठक में आगे की रणनीति तैयार करने पर मंथन किया जाएगा। वहीं संयुक्त किसान मोर्चा की आज होने वाली बैठक टल गई है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक रविवार को सिंघू बॉर्डर पर एक बजे संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक होगी। बैठक के बाद किसानों की अगली रणनीति का ऐलान किया जाएगा। इसी बीच किसान नेता राकेश टिकैत ने स्पष्ट कर दिया है कि किसान आंदोलन तत्काल वापस नहीं होगा। जब संसद सत्र में कानून वापस लेने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, इसके बाद ही किसान आंदोलन खत्म करेंगे। टिकैत ने कहा कि न्यूनतम समर्थन मूल्य अर्थात एमएसपी पर गारंटी कानून और किसानों से संवाद करने के लिए कमेटी बनाई जाए। टिकैत ने यह भी कहा कि दस हजार से ज्यादा किसानों पर मुकदमे दर्ज है।
उसका क्या होगा? कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के खाताधारकों को 2021-22 में मिलने वाली ब्याज दरों पर आज फैसला हो सकता है। एपीएफओ ने दिल्ली में होने वाले सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज की बैठक का सर्कुलर जारी कर दिया है और सदस्यों के लिए एजेंडा भी तय कर दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक केंद्रीय ट्रेड यूनियनों ने मौजूदा न्यूनतम पेंशन को एक हजार रुपए से बढ़ाकर छह हजार रुपए करने की मांग रखी है। हालांकि सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टी न्यूनतम पेंशन को तीन हजार रुपए बढ़ा सकता है। चालू वित्त वर्ष के लिए एपीएफ में जमा राशि पर ब्याज दरों पर भी फैसला हो सकता है, जो आठ दशमलव पचास प्रतिशत है। माना जा रहा है कि इसे बरकरार रखा जाएगा। बैठक में ईपीएफओ के पैसे को निजी कॉरपोरेट बॉन्ड में निवेश करने के लिए विवादास्पद मुद्दे पर भी चर्चा हो सकती है। ईपीएफओ बोर्ड मेंबर और भारतीय मजदूर संघ की मांग के अनुसार कर्मचारी के रिटायरमेंट से ठीक पहले की आखिरी सैलरी के मुताबिक ही पेंशन की राशि तय होनी चाहिए। मालूम हो कि मौजूदा समय में अंतिम पाँच साल के वेतन का औसत देखा जाता है और इसके आधार पर पेंशन तय होती है। हालांकि श्रम मंत्रालय ऐसा करने में अपनी असमर्थता जता चुका है। साल उन्नीस सौ पचानवे में कर्मचारी पेंशन स्कीम ईपीएस की शुरुआत हुई थी। इसके तहत संगठित क्षेत्र में काम करने वाले अट्ठावन साल की उम्र वाले लोगों को पेंशन मिलती है। योजना का लाभ उठाने के लिए कर्मचारी के लिए कम से कम दस साल की नौकरी करना जरूरी है।
बिहार के युवा वैज्ञानिक डॉक्टर उज्जवल वर्मा व उनकी टीम ने बैक्टीरिया के पहचान करने वाली नई टेक्नोलॉजी का इजाद किया है। पटना कदम कुआ के रहने वाले व कर्नाटक के मणिपाल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के प्रोफेसर डॉक्टर उज्जवल वर्मा ने धागों में चीनी डालकर बैक्टीरिया को खिलाने के लिए ये कल्चर डिश में डालकर चीनी के रासायनिक परिवर्तन को कैमरे से देखा। उन्होंने पाया कि कंप्यूटर चित्रों का विश्लेषण काफी तेजी से कर रहा है। आसानी से बैक्टीरिया की पहचान भी हो रही है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में यह महत्वपूर्ण उपलब्धि मानी जा रही है। प्रोफेसर वर्मा ने कहा कि जिस प्रकार घर बैठे दिन में ब्लड शुगर और डायबिटीज की जांच मिनटों में नहीं सेकंड में हो जाती है, उसी तरह घर पर तो नहीं, लैब में शीघ्र ही कंप्यूटर और कैमरे की मदद से बैक्टीरिया इन्फेक्शन यानी संक्रमण की प्रामाणिक और फास्ट जांच हो सकेगी। इस नूतन विधि पर डॉक्टर उज्जवल की टीम की रिपोर्ट को इस वर्ष लंदन के रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री की प्रतिष्ठित शोध पत्रिका आरएससी एडवांसेस से प्रमुखता से प्रकाशित किया गया। उनके इस शोध पत्र को Manipal McGill centre for infection disease ने बेस्ट पब्लिकेशन पुरस्कार और सम्मान के लिए चुना है।
चीन और अमेरिका की तनातनी परेशानी का कारण बन सकती है, क्योंकि ये दिन प्रतिदिन गहराता जा रहा है। अब संयुक्त अरब अमीरात में बन रहे चीनी सैन्य अड्डे को लेकर अमेरिका भड़का हुआ है। उधर अमेरिका में घंटे भर के लिए ही सही अभूतपूर्व क्षण बना जब अमेरिका की उपराष्ट्रपति कमला हैरिस करीब एक घंटा 25 मिनट के लिए अमेरिका की राष्ट्रपति बनी रही। इसी बीच गुजरात के कच्छ जिले के मुंद्रा बंदरगाह पर पाकिस्तान से चीन भेजी जा रही संदिग्ध रेडियो एक्टिव सामग्री की सनसनीखेज बरामद हुई है। जांच के लिए इसे जहाज से उतारकर जब्त कर लिया गया है।
वहीं धुंध में लिपटी दिल्ली को लेकर नासा ने बड़ा खुलासा किया है। उनके अनुसार पंजाब में चौहत्तर हजार से अधिक हॉटस्पॉट का पता लगा है। ये संख्या 2016 में सेंसर द्वारा खोजे गए पचासी हजार हॉटस्पॉट के लगभग बराबर ही है। मनोरंजन की दुनिया की बात करें तो फिल्मी दुनिया की चकाचौंध बिखेरने लगभग पचानवे देश एक साथ आज नजर आएंगे। भारत का बावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव शनिवार यानी 20 नवंबर से गोवा में शुरू हो रहा है, जो 28 नवंबर तक चलेगा। दुनिया भर की इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
चीन संयुक्त अरब अमीरात में सैन्य अड्डा बन रहा है, जिसे लेकर अमेरिका की चिंता बढ़ी हुई है। अमेरिका का बाइडेन प्रशासन यूएई पर अबू धाबी के पास चीनी बंदरगाह परियोजना पर निर्माण कार्य को रोकने के लिए दबाव बना रहा है। माना जा रहा है कि इसके पीछे चीन के सैन्य उद्देश्य छिपे हो सकते हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका खुफिया एजेंसियों ने खलीफा पोर्ट पर एक बड़ी बिल्डिंग के निर्माण के लिए एक विशाल के गड्ढे के खोदे जाने का पता लगाया है। यह जगह अबू धाबी के उत्तर में 80 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जहां चीन के एक शिपिंग समूह ने एक बड़ा कमर्शियल कंटेनर टर्मिनल बनाया है। उसका संचालन भी शुरू हो चुका है। कहा जा रहा है कि साल की शुरुआत में जांच से बचने के लिए इस साइट को कवर किया गया था, लेकिन अज्ञात सूत्रों के हवाले से रिपोर्ट में कहा गया कि अमेरिका को डर है कि चीन व्यापार सौदों और वैक्सीन कूटनीति के माध्यम से वैश्विक प्रभाव हासिल करने के अपने उद्देश्यों के तहत तेल संपन्न देश में एक सैन्य उपस्थिति स्थापित करने की कोशिश कर रहा है। यह डर वाजिब भी है क्योंकि चीन खाड़ी देशों के बीच अपनी पहुंच को मजबूत करने में जुटा है। चीन मिस्र और सऊदी अरब में इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने और ईरान के संबंधों को मजबूत करने के साथ-साथ क्षेत्र के लगभग हर देश के लिए एक भागीदार की भूमिका निभा रहा है। अमेरिका की उपराष्ट्रपति कमला हैरिस करीब एक घंटा 25 मिनट के लिए अमेरिका की राष्ट्रपति बनी रही। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन नियमित कोलोनस्कोपी जांच कराने के लिए Walter Reed National Military Medical Center गए और कुछ समय के लिए उन्होंने सत्ता उपराष्ट्रपति कमला हैरिस को सौंप दी। व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव जेन साकी ने बताया कि चूंकि कोलोनस्कोपी के दौरान बाइडेन एनीस्थीसिया के प्रभाव में रहेंगे, इसीलिए उन्होंने अल्पकाल के लिए हैरिस को सत्ता सौंपी। यह बात और है कि पिछले हफ्ते ही एक पोल में हैरिस की अप्रूवल रेटिंग घटकर सिर्फ 28% रह गई थी। खबरें यहां तक आई कि हैरिस को व्हाइट हाउस के बाहर का रास्ता दिखाने की तैयारी हो रही है। बहरहाल ये पहली बार था जब हैरिस सवा घंटे के लिए राष्ट्रपति के पद पर रहीं। साकी ने कहा कि बाइडेन ने स्थानीय समय अनुसार ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर हैरिस और व्हाइट हाउस के chief of staff Ron Klain से बातचीत के बाद अपना दायित्व संभाल लिया। बता दें कि बाइडेन ने दिसंबर 2019 में अपने शरीर की पूरी जांच करवाई थी और तब चिकित्सकों ने पूर्व राष्ट्रपति को स्वस्थ और राष्ट्रपति का कर्तव्य सफलतापूर्वक निभाने के लिए उपयुक्त पाया था।
गुजरात के कच्छ जिले के मुंद्रा बंदरगाह पर अब पाकिस्तान से चीन भेजी जा रही संदिग्ध रेडियो एक्टिव सामग्री के सनसनीखेज बरामदगी हुई है। एक विदेशी जहाज पर लदे संदिग्ध रेडियोधर्मी सामग्री वाले कंटेनरों का पता भी खुफिया राजस्व निदेशालय और सीमा शुल्क यानी कस्टम्स विभाग की टीम ने लगाया। इस सामग्री को आगे की जांच के लिए जहाज से उतार कर जब्त कर लिया गया। अदानी समूह की ओर से जारी बयान में कहा गया कि खुफिया राजस्व निदेशालय और सीमा शुल्क यानी कस्टम्स विभाग की टीम ने एक विदेशी जहाज पर कल संदेह के आधार पर कई कंटेनर की जांच की थी। इसके हालांकि गैर खतरनाक किस्म के सामान के तौर पर दर्शाया गया था, पर इन कंटेनरों पर हाजिर क्लास सेवन का चिन्ह था, जो रेडियोधर्मी सामग्री के लिए होता है। इन कंटेनरों को मुंद्रा बंदरगाह या देश के किसी अन्य बंदरगाह के लिए रवाना नहीं किया गया था। इन्हें कराची से चीन के शंघाई भेजा जा रहा था। सरकारी अधिकारियों ने जांच के लिए इन कंटेनरों को मुंद्रा बंदरगाह पर उतार दिया। याद रहे कि करीब एक माह पहले भी ईरान के बंदरगाह अब्बास पोर्ट के जरिए भेजी गई हेरोइन के डीआरआई और कस्टम्स की टीम द्वारा बरामदगी के बाद अदानी पोर्ट ने कहा था कि यह 15 नवंबर से ईरान, पाकिस्तान अथवा अफगानिस्तान से आने वाले किसी भी कंटेनर युक्त कार्गो की हैंडलिंग नहीं करेगा। नासा की रिपोर्ट में कहा गया कि 16 नवंबर तक visible infrared imaging radiometer suite sensor ने पंजाब में चौहत्तर हजार से अधिक हॉटस्पॉट का पता लगाया। यह संख्या 2016 में सेंसर द्वारा खोजे गए पचासी हजार हॉटस्पॉट के लगभग बराबर ही है। दरअसल 11 नवंबर को नासा ने नोट किया कि पंजाब और हरियाणा में पराली जलाने से उत्तर पश्चिमी भारत में हवा की गुणवत्ता में तेज गिरावट आई। नासा ने पाया कि पराली जलाने की गति में तेजी के कारण नवंबर के महीने में आगजनी की गतिविधियां बढ़ गई। इसमें कहा गया कि 11 नवंबर 2021 को सोमी एनपीपी उपग्रह पर VIIRS ने पंजाब और हरियाणा में आग से उठने वाले धुएं का विशाल गुब्बार दिल्ली की ओर जाते देखा, जो भारत की सबसे घनी आबादी वाले शहरों में से एक है। अंतरिक्ष एजेंसी ने कहा कि पाकिस्तान में लगी आग ने भी धुएं में योगदान दिया। नासा के मार्शल स्पेस फ्लाइट सेंटर में काम करने वाले पवन गुप्ता के मुताबिक अकेले 11 नवंबर को पराली जलाने से पैदा हुए धुएं से कम से कम 22 करोड़ लोग प्रभावित हुए। नासा ने बताया कि भारत की राष्ट्रीय राजधानी में सेंसर ने नवंबर में कई मौकों पर पीएम 2.5 और पीएम 10 का स्तर 400 माइक्रोग्राम प्रति क्यूबिक मीटर से ऊपर दर्ज किया था, जो WHO द्वारा अनुशंसित 15 माइक्रोग्राम प्रति क्यूबिक मीटर के स्तर से अधिक है।
फिल्मी दुनिया की चकाचौंध बिखेरने लगभग पचानवे देश एक साथ नजर आएंगे। भारत का बावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव शनिवार यानी 20 नवंबर से गोवा में शुरू हो रहा है, जो 28 नवंबर तक चलेगा। इस समारोह के लिए पचानवे देशों की लगभग 624 फिल्मों को एंट्री मिली है। कोरोना महामारी के बाद से गोवा में आयोजित होने वाला पहला अंतर्राष्ट्रीय आयोजन है। अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का संचालन गोवा सरकार और सूचना और प्रसारण मंत्रालय के तहत काम करने वाले फिल्म समारोह निदेशालय द्वारा संयुक्त रूप से किया जा रहा है। आईएफएफआई का बावनवां संस्करण एक हाइब्रिड प्रारूप में आयोजित किया जाएगा। हर साल फिल्म महोत्सव के दौरान भारत और दुनिया भर की सर्वश्रेष्ठ फिल्में दिखाई जाती हैं। महोत्सव में पहली बार ओटीटी प्लेटफॉर्म भाग लेने जा रहा है, जिसके लिए नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम, जी फाइव, वूट और सोनी लिव जैसे बड़े ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को आमंत्रित किया गया है। इस समारोह में हेमा मालिनी और गीतकार प्रसून जोशी को Indian film personality of the year award से सम्मानित किया जाएगा। इसके साथ ही हॉलीवुड फिल्म निर्देशक इस्तवान रजाबो और मार्टिन स्कॉर्सेसी को Satyajit Ray life time achievement award से भी सम्मानित किया जाएगा। इस दौरान अकादमी अवार्ड्स 2022 के लिए भारत की प्रविष्टि तमिल फिल्म कुंझल को भारतीय पेनोरमा सेगमेंट में दिखाया जाएगा।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।